Hello friends, welcome to Devbhoomi career point. तो देखिए, उत्तराखंड सामान्य ज्ञान टेस्ट सीरीज भाग 11 है। इसमें भी उत्तराखंड सामान्य ज्ञान के महत्वपूर्ण एमसीक्यूज आपको देखने को मिलेंगे आज के इस वीडियो में, और काफ़ी महत्वपूर्ण ये टेस्ट सीरीज है। मैं हमेशा बोलता हूँ, उत्तराखंड अधीनस्थ सेवा चयन आयोग की सभी परीक्षाओं के लिए, उत्तराखंड पीएससी प्रारंभिक परीक्षा के लिए, लोअर पीएससी प्रारंभिक के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण ये यूके जीके टेस्ट सीरीज है। तो चलिए देखेंगे, और यहाँ पे मैंने 20 क्वेश्चन रखे हैं इसमें, और अपना स्कोर ज़रूर कमेंट कीजिएगा कि कितना आपका स्कोर बना आज के इस टॉपिक में। तो चलिए देखेंगे क्वेश्चन। आज ये सब महत्वपूर्ण क्वेश्चन इसमें मैंने ऐड किए हैं, तो काफ़ी देखते हैं कितना आपका स्कोर रहता है। पहला क्वेश्चन है, चकराता में सैनिक छावनी की स्थापना कब हुई थी? ठीक है, तो चकराता एक प्लेस है, देहरादून के अंतर्गत आता है ये प्लेस, और यहाँ पर सैनिक छावनी जो कैंटोनमेंट बोर्ड होता है इसकी स्थापना कब हुई थी, ये पूछा जा रहा है क्वेश्चन में। तो इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन सी, 1866 में चकराता में सैनिक छावनी स्थापित हुई थी। नेक्स्ट है देखिए, उत्तराखंड में हुड़किया बॉल कब गाया जाता है? तो देखिए, हुड़किया बॉल एक प्रकार का लोकगीत है और विशिष्ट अवसर पर ये गाया जाता है। आपको ऑप्शंस के अकॉर्डिंग बताना है कि कौन सा ऐसा टाइम होता है जब ये हुड़किया बॉल गाया जाता है। <clears throat> तो इसका राइट आंसर है गाइज ऑप्शन बी, रोपाई गुड़ाई में। ठीक है, ध्यान रखेंगे कुमाऊं के कुछ क्षेत्रों में रोपाई और गुड़ाई करते समय फसलों की एंटरटेनमेंट के लिए ये हुड़किया बॉल गाना गाया जाता है, ध्यान रखेंगे। अगला देखिए, प्रसून जोशी का जन्म किस जनपद में हुआ था? तो प्रसून जोशी को आप जानते ही होंगे। प्रसून जोशी काफ़ी अच्छे संगीतकार हैं, साथ ही अभी वर्तमान में वो सेंसर बोर्ड के अध्यक्ष भी हैं। ठीक है, और इनका जो गृह जनपद है, मतलब जहाँ इनका जन्म हुआ वो पूछा जा रहा है क्वेश्चन में। तो इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन ए, अल्मोड़ा में जन्म हुआ था प्रसून जोशी जी का, और इनका जन्म हुआ था 16 सितंबर 1971 को। ठीक है, 16 सितंबर 1971, 71। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। चंडी प्रसाद भट्ट को रेमन मैग्सेसे अवार्ड कब दिया गया था? ठीक है, तो चंडी प्रसाद भट्ट आपको पता है, मैंने उन पे एक यहाँ पे टॉपिक भी दिया है उत्तराखंड के महान व्यक्तित्व में, पर्यावरणविद हैं चंडी प्रसाद भट्ट, और इनको ये एशिया का प्रतिष्ठित पुरस्कार है रेमन मैग्सेसे, जिसे वैकल्पिक नोबल पुरस्कार भी कहा जाता है। और चंडी प्रसाद को ये अवार्ड दिया गया था 1982 में, 1982। ऑप्शन बी राइट आंसर है। अगला देखिए, भारतीय इतिहास में अलकनंदा का अन्य नाम क्या है? ठीक है, तो भारतीय इतिहास में अलकनंदा नदी जो हमारे उत्तराखंड में बहती है, इसको किस अन्य नाम से संबोधित किया गया है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन ए, हिरण्यवती। ठीक है, ध्यान रखेंगे, तो हिरण्यवती के नाम से भारतीय इतिहास में अलकनंदा को संबोधित किया गया है।
चंद वंश का तुगलक किसे कहा जाता है? तो देखिए चंद वंश मैंने कंप्लीट कर दिया है Unacademy लर्निंग ऐप पर। अगर जिसने चंद वंश का इतिहास नहीं देखा है वो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने Unacademy प्रोफाइल का लिंक दिया है, आप वहाँ पे देख सकते हैं। और वहाँ पे मैंने आपको बताया भी था कि चंद वंश का मोहम्मद बिन तुगलक कहा जाता है। आंसर है इसका ऑप्शन बी, देवी चंद को, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राज्य के किस स्थान को पूर्व में छोटी विलायत कहा जाता था? तो राज्य का ऐसा कौन सा प्लेस है जो छोटी विलायत के नाम से मशहूर था पूर्व में? विलायत का मतलब होता है विदेश, ठीक है। तो छोटा विदेश या छोटे विलायत किस क्षेत्र को बोला जाता था? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन ए, नैनीताल को पूर्व में छोटी विलायत कहा जाता था। नेक्स्ट देखिए, राज्य में ऑल वेदर रोड की कुल लंबाई कितनी है? ठीक है, तो देखिए ऑल वेदर रोड जो है ये केंद्र सरकार की एक परियोजना है। और ऑल वेदर रोड में देखिए चार धाम जो मार्ग है उनको और जो सीमावर्ती जनपदों के मार्ग है जिसमें पिथौरागढ़ जनपद का भी एक हाईवे है, नेशनल हाईवे, तो यहाँ पर क्या होगा, अत्याधुनिक तकनीक से सड़क बनाई जाएगी ताकि किसी भी मौसम में कोई आ, मतलब सड़क में अवरोध ना हो। तो ऑल वेदर रोड की जो कुल लंबाई रखी गई है राज्य में प्रस्तावित थी वो आठ सौ नवासी किलोमीटर, ठीक है, ऑप्शन सी सही आंसर है 889। और बात करूँ मैं ऑल वेदर रोड का जो बजट था वो था बारह हज़ार करोड़ लगभग, ठीक है, तो बारह हज़ार करोड़ रुपए बजट रखा गया था इस परियोजना के लिए, ठीक है। चार धाम महामार्ग योजना भी बोला जाता है इसको। नेक्स्ट देखिए, चिन्यालीसौड़ हवाई पट्टी की कुल लंबाई कितनी है? तो देखिए चिन्यालीसौड़ जो हवाई पट्टी है इसकी लोकेशन है उत्तरकाशी जनपद में, ये तो आपने पढ़ा है, लेकिन यहाँ पे अब आपसे फैक्ट पूछा जा रहा है कि इसकी टोटल जो लेंथ है वो कितनी है, ठीक है। ऐसे क्वेश्चन बनते हैं Uksssc के एग्जाम में, जो नए लोग हैं वो जान लें। Uksssc काफ़ी अजीबोगरीब क्वेश्चन बनाता है, जैसे पर्वतों की ऊंचाई पूछ ली जाती है और ऐसे ऐसे फैक्ट पूछ लिए जाते हैं जो आप बिल्कुल भी वहाँ पे प्रत्याशा नहीं होती जिसकी। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन डी, चिन्यालीसौड़ जो हवाई पट्टी है इसकी लेंथ है टोटल एक हज़ार एक मीटर। नेक्स्ट है देखिए, डॉक्टर भक्त दर्शन से संबंधित जनपद कौन सा है? ठीक है, तो डॉक्टर भक्त दर्शन, तो देखिए भक्त दर्शन की मैं बात करूँ, इनका जो मूल नाम था वो था राजदर्शन, ठीक है। तो राजदर्शन इन्होंने फिर अपना नाम चेंज किया बाद में सद्भावना के लिए और भक्त दर्शन अपना नाम रख लिया। और इनका जन्म हुआ था पौड़ी गढ़वाल में, ध्यान रखेंगे ऑप्शन ए पौड़ी गढ़वाल से संबंधित हैं डॉक्टर भक्त दर्शन, ठीक है। और जन्मतिथि भी पूछ ली जाती है उत्तराखंड के महान विभूतियों की कभी-कभी, तो इनका जन्म हुआ था बारह फरवरी उन्नीस सौ बारह को, ध्यान रखेंगे बारह फरवरी उन्नीस सौ बारह, सिंपली याद करने में आपके लिए आसानी होगी, उन्नीस सौ बारह है, बारह फरवरी है। अगला देखिए, शैलेश मटियानी पुरस्कार किस क्षेत्र में दिया जाता है? तो उत्तराखंड में देखिए प्रतिवर्ष शैलेश मटियानी पुरस्कार वितरित किए जाते हैं और पढ़ा होगा आपने तो बिल्कुल सही आंसर आप गैस कर पाएंगे इसका। और राइट आंसर है इसका ऑप्शन सी, शिक्षा के क्षेत्र में दिया जाता है ये, और शिक्षकों को दिया जाता है, टीचर्स के लिए ये अवार्ड रखा गया है शैलेश मटियानी पुरस्कार।
अगला क्वेश्चन है, फड़कानौली एवं पेटसाल शिलाश्रयों की खोज किसने की थी? तो फड़कानौली और पेटसाल ये शिलाश्रय हैं, ठीक है। जैसे आपने शिलाश्रय पढ़े होंगे उत्तराखंड में, जैसे ग्वारखिया उडियार है चमोली में और लाखू उडियार है, ये भी शिलाश्रय हैं जहाँ पे प्रागैतिहासिक काल के शैलचित्र प्राप्त होते हैं। तो फड़कानौली और पेटसाल जो शिलाश्रय हैं इनकी खोज का श्रेय जाता है डॉक्टर यशोधर मठपाल जी को। ऑप्शन ए इसका सही आंसर है। नेक्स्ट देखिए, राकसताल झील किस जनपद में स्थित है? तो ये मैंने आपको उत्तराखंड जी के वन लाइनर में काफ़ी बार बताया था। राकसताल है लोकेटेड मुंशियारी नामक प्लेस में, पिथौरागढ़ जनपद में। ऑप्शन बी राइट आंसर है। मध्यकालीन उत्तराखंड में गोलदार क्या था? काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। तो देखिए, मध्यकालीन उत्तराखंड में एक प्रचलित शब्द था गोलदार, इसका अर्थ क्या था, क्या सही है? सुरक्षा अधिकारी, व्यापार प्रथा, राजस्व अधिकारी या भूमि कर था, एक टैक्स था एक प्रकार का। तो सही आंसर है इसका, देखिए आपने चंद वंश पढ़ा है अच्छे से तो समझ गए होंगे, इसका राइट आंसर है ऑप्शन ए सुरक्षा अधिकारी, ठीक है। तो राजा का जो राजमहल होता था, राजकोष होता था, अन्य जो महत्वपूर्ण जो प्रॉपर्टी थी उसकी रक्षा के लिए राजा ने गोलदार तैयार किए थे राज्य में, चंद शासकों ने स्पेशली। तो इन्हीं सुरक्षा अधिकारियों को कहा जाता था गोलदार उस समय। तुम चुप क्यों रहे केदार किसकी रचना है? तो देखिए हाल में ही मैंने उत्तराखंड जी के वन लाइनर में आपको ये बताया था, तुम चुप क्यों रहे केदार, और ये लिखी थी पुस्तक पूरी, ये केदारनाथ आपदा पे फोकस्ड एक बुक है जहाँ पे बताया गया कि केदारनाथ आपदा का जो वास्तविक रीजन था क्या था, ठीक है, सभी चीज़ें इस बुक में बताई गई हैं। और इसके राइटर हैं Hridayesh Joshi. Option A is the right answer, ठीक है, ध्यान रखेंगे। और केदारनाथ से रिलेटेड जो दूसरी पुस्तक थी वो थी केदारनाथ आपदा की सच्ची कहानियाँ, वो लिखी थी डॉक्टर रमेश पोखरियाल निशंक जी ने। नेक्स्ट देखिए, राज्य की किस घाटी में बगडवाल नृत्य प्रसिद्ध है? तो काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। तो राज्य की ऐसी कौन सी घाटी है जहाँ पे बगडवाल डांस किया जाता है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी नीति घाटी, ठीक है। तो नीति घाटी में फेमस है बगडवाल नृत्य। अगला देखिए, जगत सिंह चौधरी को आर्यभट्ट सम्मान कब दिया गया था? तो जगत सिंह चौधरी को हम जानते हैं, इनका उपनाम है जंगली। ये मैंने आपको रिसेंटली कम्युनिटी टैब में क्वेश्चन पूछा था, ठीक है। जंगली नाम से फेमस है, अपने आगे जंगली लिखते हैं। और जगत सिंह चौधरी वर्तमान में वन विभाग के ब्रांड एम्बेसडर भी हैं उत्तराखंड के, ध्यान रखेंगे, ठीक है। तो पर्यावरण के प्रति काफ़ी समर्पित है और इन्होंने पर, इन्होंने क्या किया था, जो काम किया था, मिश्रित खेती का मॉडल पेश किया था इन्होंने, ठीक है, इसलिए फेमस हो गई है। कैसे हम जंगलों में भी खेती कर सकते हैं, उसी से रिलेटेड था ये। और इसके लिए जगत सिंह चौधरी देखिए काफ़ी फेमस हुए और उनको 2006 में आर्यभट्ट सम्मान से सम्मानित किया गया।
आंसर होगा इसका 2006, ठीक है, ऑप्शन डी। अगला देखिए, भैरव दत्त का संबंध किस अखबार से था? तो देखिए गढ़वाल में पत्रकारिता, ये भी मैं आपको पता पढ़ा चुका हूँ कि गढ़वाल में कौन कौन से पत्र कब आए थे और भैरव दत्त जो थे संपादक थे किस पत्र के, युगवाणी, ठीक है। अब आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करिएगा कि युगवाणी जो पत्र था या अखबार था ये कौन से वर्ष शुरू हुआ था। तो भैरव दत्त का संबंध हो गया युगवाणी से। <clears throat> नेक्स्ट है देखिए, अल्मोड़ा मुद्राएं किस साम्राज्य से संबंधित हैं? तो देखिए अल्मोड़ा मुद्राएं प्राप्त हुई हैं, प्राचीन मुद्राएं हैं ये, और ये रिलेट करते हैं कुणिंद वंश से, ठीक है। ध्यान रखेंगे कुणिंद वंश। और मेरे को आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा कि कुणिंद वंश का सबसे प्रतापी शासक कौन था। ये क्वेश्चन कई बार बनता है कि कुणिंद वंश का सबसे प्रतापी और पराक्रमी शासक कौन था, ठीक है। तो अल्मोड़ा मुद्राएं कुणिंद वंश। नेक्स्ट क्वेश्चन है देखिए बीसवां क्वेश्चन, लास्ट क्वेश्चन क्विज का, अभिनेता टॉम ऑल्टर का जन्म कहाँ हुआ था? तो देखिए टॉम ऑल्टर को आपने बॉलीवुड की काफ़ी मूवीज़ में देखा होगा, इसके साथ साथ ये स्पोर्ट्स जर्नलिस्ट भी रहे, ठीक है, और लेखन का कार्य भी करते थे। और टॉम ऑल्टर का जन्म हुआ था, इनका जो प्लेस है, जन्म प्लेस वो बोल सकते हैं मसूरी में है, ठीक है, ध्यान रखेंगे मसूरी मतलब देहरादून में। और इनका जन्म हुआ था, थोड़ा जान लेना आपके लिए ज़रूरी है, एक फेमस पर्सनैलिटी है तो जानना चाहिए आपने। 1950 में इनका जन्म हुआ था मसूरी में और 2017 में इनका मुंबई में निधन हुआ। स्किन कैंसर से ये जूझ रहे थे, ठीक है, स्किन कैंसर की डिजीज थी इन्हें और अंततः उसी के प्रभाव के चलते इनको इनकी मृत्यु हुई। 1950 में जन्म हुआ टॉम ऑल्टर का, ध्यान रखेंगे, और मसूरी में इनका जन्म हुआ था। और एक महत्वपूर्ण पॉइंट और है कि 2008 में इनको पद्मश्री से सम्मानित किया गया था, ठीक है। क्वेश्चन बन सकता है कि टॉम ऑल्टर जो उत्तराखंड से ही हैं, इनको पद्मश्री कब मिला था? तो 2008 में मिला था। बॉलीवुड, हॉलीवुड और अन्य कई टीवी सीरियल्स में काम कर चुके हैं टॉम ऑल्टर, आपने देखा होगा इनको कई बार, ठीक है। तो गाइज ये था आज UttarakhandGktest पार्ट 11। 20 क्वेश्चन यहाँ पे मैंने रखे थे, तो अपना स्कोर कमेंट कीजिएगा। और साथ ही जितने भी अन्य टॉपिक चल रहे हैं चैनल पे, लाइक उत्तराखंड ज्ञान कोश है और अन्य जो भी टॉपिक हैं, बने रहिए ऐसे ही चैनल पे और अपने नॉलेज को इंक्रीज़ कीजिए। और सब्सक्राइब करना ना भूलें Devbhoomi Career Point को। और चंदवंश का इतिहास जिन लोगों ने नहीं देखा वो Unacademy लर्निंग ऐप पर देख सकते हैं। जल्दी ही गढ़वाल का परमार पंवार वंश आपके सामने होगा, तब तक वेट करें और अपनी स्टडी करें। जल्दी ही मिलते हैं। जय हिंद, वंदे मातरम।